हेलो दोस्तों, welcome. दोस्तों, बहुत सारे वीडियोस में मैंने गार्डनिंग के लाभ की चर्चा इस संदर्भ में की है कि कैसे ये हमारे घरों के अंदर, घरों के आसपास गार्डनिंग यानी पेड़ पौधे हमारे वातावरण को साफ और स्वच्छ रख सकते हैं, हमारे रसोई को, हमारे बेड को, इन सबको। दोस्तों, आज बताना चाहता हूं इस वीडियो में कि carbon dioxide जो कि हमारे घरों के आसपास है, हमारे घरों में है, कितनी खतरनाक है। दोस्तों, हम global warming को तो कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, लेकिन होम वार्मिंग ना हो इस पर जरूर काम कर सकते हैं। इसी को फोकस करते हुए ये वीडियो आज आपको carbon dioxide के खतरनाक रूप का परिचय कराएगा दोस्तों, और इलाज तो मैं कई वीडियो में बता भी चुका हूं। इससे पहले कि आगे बढ़ें, आपको याद दिलाना चाहूंगा दोस्तों कि प्लेलिस्ट के माध्यम से Ayodhya Gardening चैनल पर वीडियोस देखें, आपको बहुत काफी जान, जानकारी मिलने वाली है दोस्तों। दोस्तों, गर्म हवाओं का दौर आज के जो पहले 50 साल में आता था, अब हर 10 वर्ष में आने लगा है। वजह क्या है दोस्तों? वातावरण में carbon dioxide का बढ़ता जाना, बढ़ती जरूरतों ने, बढ़ती आर्थिक गतिविधियों ने carbon dioxide को बढ़ने से, फैलने से, पैदा करने से, उत्सर्जन होने से रोक नहीं पाए। दोस्तों, अगर धरती का टेम्परेचर एक डिग्री और बढ़ गया ना, तो ये जो 50 साल में आती थी गर्म हवाओं का दौर जिसमें बहुत ज्यादा नुकसान हो जाता था, अब वो तीन साढ़े तीन साल में ही आने लगेगा दोस्तों। एक लीटर डीजल अगर जलता है दोस्तों तो 720 ग्राम कार्बन उत्सर्जित होता है। एक लीटर डीजल जब जलता है तो 720 ग्राम कार्बन उत्सर्जित होता है दोस्तों, जिसको सोखने के लिए, जिसको न्यूट्रलाइज करने के लिए इसी की तीन गुना ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है, तब वातावरण वहां का बैलेंस हो पाता है। अब आप समझ सकते होंगे दोस्तों कि एक लीटर डीजल जलने में हमें के, के, के अगेंस्ट में कितने पौधे लगाने पड़ेंगे दोस्तों, तब जाके ऑक्सीजन का रेशियो बैलेंस हो पाएगा। इसका हल बरगद है दोस्तों। बरगद बहुत अच्छा हल है। बरगद, मैं एक साधारण से बात करूं अगर कि केवल 10 साल का पेड़, केवल 10 साल का पेड़ जो जमीन में लगा हो, गमले में नहीं, 10 साल का पेड़ ही लगभग 21 लीटर के आसपास carbon dioxide एब्जॉर्ब कर लेता है एनुअली, लेकिन 118 से 120 लीटर के आसपास ऑक्सीजन रिलीज करता है, यानी कई गुना ऑक्सीजन देता है। तो carbon dioxide का चैलेंज बरगद से हम एक्सेप्ट कर सकते हैं। ये हमारे लिए बहुत बड़ा हथियार साबित हो सकता है दोस्तों। हाँ, अर्बन एरियाज में ये इसका रेशियो बढ़े, ये बहुत जरूरी है दोस्तों, जहां पर वातावरण का बहुत ज्यादा मुद्दा है। हमारे वातावरण में दोस्तों carbon dioxide बढ़ने से वातावरण में फर्क क्या पड़ता है? वातावरण गर्म होने लगता है और नो डाउट नो डाउट कि समुद्र इसको कंट्रोल करने में बड़ा रोल प्ले कर रहा है। समुद्र इस गर्मी को सोख लेता है दोस्तों, इन carbon dioxide गैस को एब्जॉर्ब कर लेता है, लेकिन इतनी ज्यादा carbon dioxide गैस होने से उसका पानी बहुत ज्यादा एसिडिक होता जा रहा है, जिससे वह उसके अंदर जो लाइफ है, मछलियां हैं, बहुत सारे जीव जंतु हैं, उनके लिए चैलेंज बन गया है। दोस्तों, carbon dioxide की एक खराबी क्या है? खराबी क्या है कि बहुत लंबे समय तक हवा में बना रहता है। हम लोग सोचते हैं कि हमने कूड़ा जला दिया, धुआं बना और वो चला गया, वो चला गया, उड़ गया। दोस्तों, उड़ तो गया वहां से, लेकिन उसका अंदर जो carbon dioxide है वो लंबे समय तक वातावरण में रहता है, जो कि गर्मी का सबब बनता है दोस्तों। तो दोस्तों, carbon dioxide गैस हमारे घरों में, हमारे घरों के आसपास ना हो, इस पर मैं आपको इन सारे कई सारे वीडियोस दे चुका हूं, उसमें आपको हल मिलेगा। इसके अलावा आप पेड़ पौधे खूब लगाएं, जितना संभव है लगाएं, ताकि आपका घर होम वार्मिंग की चपेट में ना आए और आप एज ए family एक खुशहाल और स्वस्थ जीवन जी सकें, जो कि आज की शायद सबसे बड़ी जरूरत है। Thank you दोस्तों।